हमारे घरों में पाया जाने वाला समुदरी नमक अलग किस्म से तयार होता और ये सेंध्या नमक एक दम अलग किस्म से इसे कोई बनाता नहीं है, सेंध्या नमक को कोई बनाता नहीं है यह नमक पूरी तरह से प्राक्रतिक है, ने सरगिक है, जो कुदरत की एक अन्मोल भेट है हमारे लिए, सेंधा नमक एक खनिज संपत्ती है जो पहाणों की ख़दानों में पाई जाती है, यह हमारे हिमालय सिंग लाहौर में पाया जाता है, और यह सबसे अधिक मात्रा में ल पाँच-पाँच साल भरा रहता था अब इसे आपको खाने के लिए लेना पड़ रहा है और यह बड़ा आश्चरी की बात है अब हम सेंधर नमक के फायदे जान लेते हैं इसके गुण है जिसकी वज़ा से इसे हमारे घरों से दूर किया गया है हमारे साथ बहुत बड़ा ध देता जबकि दूसरा जो सेंधर नमक है जिसका हम उपयोग नहीं करते जिसे आप खाने में इस्तवाल नहीं करते हैं उस नमक का क्यमिकल नाम है पोटेशियम क्लोराइड और इस पोटेशियम क्लोराइड का काम है टॉक्सिंस शरीर से जो जहर है उसको बाहर निकालने का श पीक रखने में मदद करते हैं इसमें पाया जाने वाले में पोशक्तत्व जो हैं उनका नाम है आयोडीन, लीथियम, मैगनीशियम, सोडियम, फॉस्फोरस, पॉटाशियम, क्रोमियम, मैंगनीज, लोहा, जस्ता और अन्नी मिनरल्स ये इतना शुद्ध नमक होता है कि आप इ जानी में एक चमच, सेंधा नमक डालकर पीने से 5 मिनट में चक्कर आदी आने बंद हो जाएंगे, अगर आपको भूक में लगती हो, जिस दिन भारी चीजों का सेवन करना है, तब खाने से 10-15 मिनट पहले सेंधा नमक और आधा इंच अद्रक को चवा चवा कर खालें, अगर आप थोड़े दिन लगातार इसका इस्तामाल करेंगे तो, अगर आपको लो बीपी की शिकायत है, तो आपको इसका नियमित सिवन करना चाहिए, इससे बड़ा फायदा होगा, रोज सुबा एक गलास पानी में एक छोड़ा चमच सेंधा नमक डालकर सरूर पीने, व वसा यहने की फैट घटता है, चरीर सुंदर सुडॉल होता है, बीपी वालों के लिए एक वरदान है सेंधा नमक, सेंधा नमक डिली रूटीन में इस्तमाल करने से, एस रिप्लेश्मेंट सफेध नमक के, तो यह बीपी को इंट्रोल करने लगता है, और यह जो साधा वाल वो नमी को कीच लेना होता है, आपको पता हुआ कि पहले जो नमक आता था, उसको खुला छोड़ दें तो गीला गीला हो जाता था, मगर आज का नमक एक्स्ट्रा फ्री फ्लोइंग है, जो कभी गीला नहीं होता, क्योंकि इसमें जो नमी को आने वाले मिनरल थे, वो हटा दिये गए हैं, और नमी को स्विकारने वाले केमिकल मिला हैं, जो बहुत ही खतरनाक है, जिसका नाम है, अलुमूनियम, सिलिकेट और पोटाशियम, आयोडेट, ये दोनों ही केमिकल शरीर के बाहर नहीं निकल पाते, क्योंकि ये बहुत ही हैवी होते हैं, जिससे किड़नी लिवर फिल्टर नहीं कर पाते, इसलिए बीपी अटाक्ट, परालेसिस, आंखों का ऑपरेशन, किड़नी फिल हो जाना, जॉइंट पेन होना, ऐसी बहुत सारी गंभीर बिमारिया हम लोगों को आजकर घेर रही है, क्योंकि हम लोग सेंधा नमक का इस्तामाल करना छोड़ उनकी रिसर्च में पाए गया कि ये लोग सेंधा नमक खाते हैं, समुद्री नमक नहीं, और अंग्रेजों को पता लग गया कि वो समुद्री नमक खाने के आदी हो चुके हैं, जिसके जानकारी उन्हें हो गए, तो उन्होंने, येनिके अंग्रेजों ने सिर्फ इस सेंध का सत्यागरा करा के समुद्री नमक का टैक्ट सटा दिया गया, जिसका भारती को कोई भी काम नहीं था, और वहां से 17 साल बाद, 1947 में भारत से पाकिस्तान को अलग कर दिया गया, जिसमें सेंधा नमक भारत से दूर हो गया, क्योंकि ये सेंधा नमक लाहौर में मिलता, जो क नहीं रहा किसी को, बस यहीं का रहा है दोस्तों कि सेंधा नमक हम आज भी नहीं का रहे हैं, तो हमने आपको सारी जानकारी दे दिये ही कि सेंधा नमक कितना ज्यादा पावरफुल, कितना ज्यादा इस्तेमाल करने लायक है, और आज से ही आप इस्तेमाल करना शूर करें, उन्हें स्वास्तलाब जरूर होगा साधा नमक जहर है ये बात समझ लें और इसे वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स फैमली रिलेटिव्स में शेर करना बिलकुल न भूले मिलते हैं अगरे दिल्चस वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद